हेलो दोस्तों, इससे पहले कि मैंगो का सीज़न हो जाए ख़त्म, बनाते हैं हम मैंगो कप केक। इसकी रेसिपी बिल्कुल ही सिंपल है। हम इसको बनाएंगे eggless, बिना अंडे के, और इसको हम बनाने वाले हैं गेहूं के आटे से। तो ये होने वाला है सुपर हेल्दी। तो सबसे पहले हम लेते हैं एक मिक्सिंग जार। यहाँ पे मैंने चटनी वाला जार लिया है, उसमें मैंने डाला है एक कटोरी कटा हुआ आम मैंगो लिया है, और उसी कटोरी की मेजरमेंट से हाफ़ कटोरी मैंने लिया है शुगर, चीनी। मेजरमेंट के लिए मैं यूजुअली जो भी कटोरी यूज़ करती हूँ उसी से ही मैं अपने सारे मेजरमेंट करती हूँ। आपके पास भी अगर कोई मेजरिंग कप नहीं है तो आप भी इस तरह से कर सकते हैं। तो उसके बाद ये बन गई है हमारी मैंगो की प्योरी। हमने इसे कर लिया है ग्राइंड और अब हम इसको डाल रहे हैं अपनी कढ़ाई में। यहाँ पे मैंने फ्लेम को मीडियम रखा हुआ है और हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। लगातार चलाते हुए ये जो है थोड़ा ट्रांसलूसेंट हो जाएगा। पहले तो ये आपको लगेगा बहुत पतला सा, और फिर इस तरह से जब बॉईल होते होते ये थिक हो जाएगा, इकट्ठा सा होने लगेगा। इसकी कंसिस्टेंसी देखिए मिक्स हो गया है। इसी तरह से हम इसको लगातार चलाते रहेंगे, इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और जब इसका कलर चेंज हो जाए इसमें से अच्छी सी खुशबू आने लगेगी। तो यहाँ पे इस स्टेज पर ये ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। तो हम इसको एक मिनट के लिए और चलाएंगे ताकि ये और अच्छे से गाढ़ा हो जाए। उसके बाद हम इसको निकाल लेंगे, हटा देंगे गैस पे से कूल होने के लिए। तो अभी भी मैं इसको लगातार चला रही हूँ इस तरह से किनारियों पे से इसको साफ़ करते हुए। अगर इसमें लम्स आपको पसंद नहीं है तो आप इनको मिक्सी में फिर से एक और बार ग्राइंड करके फोड़ सकते हैं। मेरे को ये यूजुअली पसंद है। तो देखिए अब ये हो गया है इकट्ठा सा। अब हम इसको निकाल लेंगे, उतार लेंगे अपनी फ्लेम से और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब हमने लिया है एक मिक्सिंग बोल। इस बोल में हम डालेंगे जो भी हमने अभी मैंगो अपना प्योरी सा बनाया था गैस पे से, इस तरह की उसकी कंसिस्टेंसी, ये थोड़ा हार्ड हो जाता है। यहाँ पे मैंने डाला है वन फोर टीस्पून नमक, ज़रा सा बिल्कुल एक पिंच कह लें आप। नमक के साथ में हम मैं यहाँ पे डाल रही हूँ आ वन फोर्थ कटोरी ही मैंने यहाँ पे डाला है घी। आप चाहे तो यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी आप वन फोर्थ कटोरी ही डालें। उसके साथ मैंने यहाँ पे डाला है half one fourth spoon vanilla essence और उसके साथ में डाला है मैंने यहाँ पे वन फोर्थ बोल घी दूध। सारी चीज़ों को अच्छे से हम जब तक मिक्स करेंगे जब तक ये सॉफ्ट, फ्लफ़ी और स्मूथ ना हो जाए, ये क्रीमी टेक्सचर हो जाएगा इसका कुछ इस तरह से, ये काफ़ी लाइट होगा। तो सारी इंग्रेडिएंट्स हो चुके हैं अच्छी तरह से मिक्स। हमारे वेट इंग्रेडिएंट मिक्स हैं, तो अब हम करते हैं अपने ड्राई इंग्रेडिएंट को मिक्स। उसके लिए मैंने यहाँ पे एक लिया है एक कटोरी गेहूं का आटा, उसके साथ यहाँ पे जा रहा है हाफ़ कटोरी ही मैंने लिया है मिल्क पाउडर और उसके साथ मैंने डाला है एक चम्मच अपना बेकिंग पाउडर और वन फोर्थ टी स्पून लिया है इसमें बेकिंग सोडा।
सारी चीज़ों को हम कर लेंगे अच्छे से मिक्स। अगर आपको लगता है कि आपको थोड़ी मिठास और ज़्यादा चाहिए तो आप इसमें यहाँ पे मेरी तरह दो टीस्पून शुगर भी ऐड कर सकते हैं फिर से। तो अब सारी चीज़ों को ड्राई और वेट इंग्रेडिएंट को हम अच्छी तरह से कर लेंगे मिक्स, बिल्कुल अच्छी तरह से। ये थोड़ा गाढ़ा बन के तैयार होगा। लम्प्स को हमें अच्छी तरह से लम्प्स फॉर्म नहीं होने देने हैं। लम्प्स को हम तोड़ते हुए देखिए अभी तो ये काफ़ी हार्ड है, तो इसमें हमें ये डालना होगा अपना। मैं डाल रही हूँ कोई दो टीस्पून के बराबर। मैं इसमें फिर से थोड़ा सा दूध डालूँगी। देखिए इस तरह से पहले हम इसको अच्छी तरह से कर देंगे मिक्स। तो ये अच्छा सा हमारा काफ़ी थिक कंसिस्टेंसी वाला पेस्ट तैयार हो गया है। अब डालते हैं इसमें अपना दूध। मैंने यहाँ पे दो टेबल स्पून मिल्क लिया है। ये अगर आपको अगर इसकी नीड फील होती है तो ही डालें। अगर आपका बैटर स्मूथ सा है, इतना ज़्यादा थिक नहीं है जितना मेरा था, तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। देखिए अब ये हमारा यहाँ पे बैटर पूरी तरह से हो गया है रेडी। तो अब हम इसको डाल लेते हैं मोल्ड में। यहाँ पे मैं इस्तेमाल करने वाली हूँ सिलिकॉन के मोल्ड, ये मैंने लिए। अगर आपके पास सिलिकॉन के मोल्ड नहीं है तो आप पेपर कप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इनको मैंने हल्का फुल्का ग्रीस कर लिया है, जो कि कम्प्लीटली ऑप्शनल है। तो सारे मोल्ड्स में हम डाल देंगे अपने बैटर को, और बैटर डालने के बाद हम इसको गार्निश करने के लिए इस्तेमाल करेंगे। आप चाहे तो चोको चिप्स, टूटी फ्रूटी या फिर ड्राई फ्रूट्स का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इन्हीं सबको मोल्ड को मैंने फिल करने के बाद मैंने यहाँ पे इसको गार्निश करा है ड्राई फ्रूट के साथ। हम ये बिल्कुल हेल्दी बना रहे हैं बच्चों के लिए। एक भी चीज़ हमने अपने इस मैंगो कप केक में ऐसी यूज़ नहीं करी है जो कि अनहेल्दी हो। घी का यूज़ करा है हमने रिफाइंड ऑयल की जगह, मैदा की जगह हमने यहाँ पे यूज़ करा है व्हीट फ्लावर का। तो अब हम मैंने एक बैच मैंने रेडी करा है अपने ओवन के लिए और दूसरा बैच को मैं इस्तेमाल करने वाली हूँ कढ़ाई पे। तो इस तरह से मैंने कढ़ाई पे डाल दिया है इसको। नीचे मैंने नमक डाल के उसको प्री हीट करा है अपनी कढ़ाई को भी टेन मिनट्स के लिए, और इस तरह से मैंने इन मोल्ड्स को रख दिया है। अब ये ट्वेंटी मिनट्स बाद मैंने चेक करा है, मैंने अभी इसको फिफ्टीन मिनट हुए हैं, तो ये अभी हल्का सा इसमें बचा है। तो अब इसको फाइव मिनट्स के लिए हम और करेंगे हीट और ट्वेंटी मिनट बाद हम इनको निकाल लेंगे। उसी तरह से बाकी जो कपकेक हैं मैंने उनको करा है ओवन में हीट। ओवन को मैंने पहले सेवन सेकेंड सेवन मिनट के लिए प्री हीट कर लिया था 180 डिग्री सेल्सियस पर। उसके बाद हमने 20 मिनट्स के लिए इसको 180 डिग्री पर हीट करा है। और देखिए ये हमारे बने हैं ओवन वाले, बहुत ही फ्लफ़ी, सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।